Is the boy now who has lost his ball? वो लड़का कहाँ है जिसने अपनी बॉल खो दी? What what he is to do now? I saw it go. What what he is to do, what what he is to do, अब वो क्या करेगा? I saw it go, इसमें जो ये इट है वो बॉल है। I saw it go, इसमें जो पोइट है वो ये कह रहा है कि मैंने उसको जाते हुए देखा बॉल को। Merrily bouncing down the street and then, merrily bouncing मतलब हँसते हँसते बाउंस करते करते जो स्ट्रीट होती है सड़क वहाँ से जाते हुए। एंड then merrily over, उसके बाद वो हँसते हँसते ख़त्म हो गई। देयर मतलब ख़त्म हो गई मतलब वो रुक गई। There it is in the water, अब वो पानी में गिर गई। No use to say oh there are other balls, अभी कह रहे हैं इसमें कि आ, ये कहने से कुछ नहीं होगा कि और भी बॉल्स हैं, मतलब एक तरीके से वो पोइट बच्चों को कह रहा है कि और भी बॉल्स होंगी जिसको हम ख़रीद सकते हैं, लेकिन उसका कोई कहने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। An ultimate shaking grief fixes the boy, अब उसके बाद एक अल्टीमेट, अल्टीमेट क्या होता है, एक होता है मैक्सिमम लिमिट, ठीक है, जैसे हम कहते हैं कोई चीज़ मिनिमम होती है, कोई मैक्सिमम होती है, जो मैक्सिमम चीज़ की लिमिट होती है ना उसको अनलिमिटेड कहते हैं, ठीक है। तो ultimate shaking grief, shaking grief मतलब झिझोड़ कर देने वाला दुख, ग्रीफ, ठीक है। जब कोई चीज़ हमें मतलब कोई चली जाती है हमें छोड़ के या कोई चीज़ गुम हो जाए, हमें ग्रीफ में होते हैं, तो पूरा एक ultimate shaking grief fixes the boy, उस बच्चे को एक बहुत सारा दुख और दर्द कि उसकी बॉल गिर गई, उसको झिझोड़ के रख देता है बच्चे को। And he stands rigid trembling staring down, और वो एकदम सख्त होके रिजिड खड़ा है और वो काँप रहा है और नीचे देख रहा है। All his young days into the harbour where his ball went, all his young days into the harbour where his ball went, मतलब वो कह रहा है कि जो all his young days, young days मतलब उसके सारे बचपन की वो यादें, यादें into the harbour, into the harbour क्या होता है, जो आपने देखा नहीं है नदी का तट होता है जहाँ पे बोट्स वगैरह खड़ी होती है, याक बोट्स वगैरह जाने के लिए खड़ी होती है ना, वहाँ उसको हम हार्बर कहते हैं। वहाँ पे उसकी वेयर हिज बॉल वेंट, वहाँ उसकी बॉल गिर गई। I will not intrude on him, मैं उसको आ, क्या कहेंगे हम उस, मैं उसको डिस्टर्ब नहीं करूँगा, उसको मैं उसके पास नहीं जाऊँगा, मैं उस दखल नहीं दूँगा मैं उससे बात करके। A dime another ball is worthless. A dime क्या होता है, जैसे इंडिया में होते हैं ना करीबन एक पैसे, दो पैसे, दस पैसे, पचास पैसे, उसी तरीके से अमेरिका के अंदर डाइम्स होते हैं। डाइम्स का मतलब होता है सेंट, तो वहाँ पे दस सेंट, सौ सेंट होते हैं। तो जो इंडिया में जो सौ पैसे हैं वो एक रुपया बनाते हैं, उसी तरीके से अमेरिका में जो सौ सेंट होते हैं वो एक डॉलर बनाते हैं, ठीक है। तो a dime another ball is worthless, so एक दस सेंट की एक और बॉल वर्थलेस है, उसकी कोई कीमत नहीं है। Now he senses first responsibility.
Uh, मतलब ही सेंसेस फर्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी अब उसको जो ये उसके साथ हो रहा है ना, जो उसकी फीलिंग्स है, अब उसको उसके लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी पड़ेगी, इसको इसको पहचानना पड़ेगा कि ये चीज़ क्या है और जो ये चीज़ हुई है उसके साथ, मतलब जो दुख है, दर्द है किसी चीज़ को खोने का, उसको अब इसके लिए रिस्पॉन्सिबल बनना पड़ेगा। In a world full, in a world of possessions people will take, in a world of possessions. So जैसे कि हम कहते हैं फिलोसफी में कि हमारी जो दुनिया है ना स्टूडेंट्स, ये काफ़ी मटेरियलिस्टिक दुनिया है। इसमें इस दुनिया में पैसा, शोहरत, ज्वेलरीज, महँगी चीज़ें, पैसा कमाना, ये काफ़ी मटेरियलिस्टिक चीज़ें हैं। हमारी जो लाइफ है, मोस्टली इस दुनिया में रहने वाले लोगों की लाइफ इन्हीं मटेरियलिस्टिक चीज़ों की को लेने में, पाने में चली जाती है। और जो ये चीज़ें हैं ना, ये मटेरियलिस्टिक चीज़ें कभी हमारी हो नहीं पाती हैं, ठीक है। हमने कोई चीज़ खरीदी, मटेरियलिस्टिक नया फ़ोन ख़रीदा, नई कार ख़रीदी, फिर क्या हुआ, बाद में हम जब बूढ़े मर गए, फिर उस चीज़ का क्या, अब किसी और को मिल जाएगी वो चीज़, हमारी तो कभी हो ही नहीं पाई। तो लोग लेते हैं इन चीज़ों को। आप पैसा है आपके पास, पैसा कभी ना कभी लुट जाएगा, ख़त्म हो जाएगा पैसा, कोई और फिर उसी पैसों को ले लेगा जो आपके हैं। तो इसमें यही पॉइंट कह रहा है कि in a world of world of possessions people will take, लोग ले लेंगे जो भी तुम्हारे पास पैसा है, चीज़ें हैं, वो लुट जाती हैं। Balls balls will be lost always little boy. जो गेंदे के बारे में कह रहे हैं कि बॉल्स बॉल्स मतलब ऐसी बहुत सारी गेंदे, मतलब वो मेटाफोरिकली कह रहे हैं कि ऐसी बहुत सारी चीज़ें हमारी लाइफ में हमें मिलेंगी, हमारे पास होंगी, जो बाद में हमसे चली जाएँगी, हमेशा चली जाती हैं चीज़ें हमें छोड़ के। मान लो आपके पास कोई नई कार ली आपने, अगले पाँच छः साल में कार ख़राब हो जाएगी, ख़त्म। आपने कोई घर ले लिया, मे बी कुछ प्रॉब्लम हुई, आपका घर वो चला गया। आपने कोई नया फ़ोन ले लिया, वो फ़ोन टूट गया। आपने कोई महँगी ज्वेलरी ली, घर में चोरी हो गई, ज्वेलरी कोई ले गया, चोर ले गया, तो क्या चीज़ें हमेशा घूमती रहती है। And no one buys a ball back, और कोई भी तुम्हें चीज़ वापस नहीं ला के देगा। इस दुनिया में एक चीज़ है, जो भी चीज़ तुम्हारे, जो तुम्हारे दिल के करीब होती है और वो तुमसे दूर चली जाए, कोई दूसरा बंदा आके तुम्हें वो चीज़ नहीं दिलाएगा। तुम चाहे जितना रो, जितना तुम तड़पाओ, जितना तुम्हें बुरा फील हो, कोई तो, तुम्हें वो चीज़ नहीं देगा। मनी इज़ एक्सटर्नल, हर किसी का जो पैसा है ना वो उसी का होता है। मनी इज़ एक्सटर्नल मतलब मनी तुम्हारे कोई आ, भाई नहीं है, बहन नहीं है कि पैसा का ओ तुम्हारा ये चला गया, चलो मैं वापस तुम्हारे पास आ जाता तुम ताकि वो चीज़ और ख़रीद लो। नहीं, पैसा एक्सटर्नल है, मनी एक्सटर्नल है, वो वो तुम्हारी कोई रिलेटिव नहीं है, तुम्हारे साथ नहीं खड़ी है वो वो इवन उसके ना कोई फीलिंग्स भी नहीं है, वो बस एक ऑब्जेक्ट है जिसके द्वारा हम बाकी ऑब्जेक्ट्स खरीदते हैं। ही इज़ लर्निंग, वो लर्न कर रहा है, वो सीख रहा है। Well behind his desperate eyes, उसकी वो आँखें जो अभी भी मतलब डेस्परेट आइज मतलब उसकी आँखें जो अभी भी उसकी बॉल को पाना चाहती है, जो उसकी बॉल अब जा चुकी है, लेकिन अब उसको सीखना होगा और वो सीख रहा है। The epistemology of loss, epistemology क्या होता है? जैसे हमारी जो साइंस होगी, हमारी जो बायोलॉजी होगी, वो स्टडी किस चीज़ की है, वो एनिमल्स की और ह्यूमंस के ऊपर है। उसी तरीके से जो हमारी हिस्ट्री होगी वो स्टडी है पास्ट की, है ना। उसी तरीके से एपिस्टेमोलॉजी होती है स्टडी ऑफ नॉलेज।
नॉलेज की स्टडी को एपिस्टेमोलॉजी कहते हैं। उसी तरीके से स्टडी ऑफ नॉलेज एजुकेशन होती है, एजुकेशन साइंस लोग पढ़ते हैं, उसी तरीके से एपिस्टेमोलॉजी होती है स्टडी ऑफ नॉलेज, नॉलेज को ही पढ़ना एपिस्टेमोलॉजी ऑफ लॉस। अब उसको नॉलेज पढ़नी पड़ेगी, उसको स्टडी करनी पड़ेगी वो कि जब कोई चीज़ खोती है तब क्या होता है और फिर उसकी फीलिंग क्या होती है, खोने का मतलब क्या है, और ये सारी चीज़ें उसको अब सीखना पड़ेगा। The epistemology of loss, how to stand up, कि जब जब कोई चीज़ तुमसे चली जाती है, तुम कोई तुम चीज़ खो देते हो, उसको बाद उसको खोने के बाद कैसे उठना है। Knowing what every man must one day know, एक ये चीज़ सीख रहा है वो लड़का, वो छोटा बॉय, जो हर एक मैन को, हर एक इंसान को, हर एक आदमी को एक दिन सीखनी पड़ती है। And must know many days how to stand up. और कितने दिन इस लाइफ में हमें आएँगे जिनमें हमें खड़ा होना पड़ेगा, क्योंकि ऐसा नहीं है तुम एक बार चीज़ खोगे इस दुनिया के अंदर, तुम बार बार इस दुनिया में चीज़ें खोगे और तुम्हें बार बार खड़ा होना पड़ेगा। बार बार तुम बहुत सारी चीज़ें पाना चाहोगे लेकिन वो तुम्हें नहीं मिलेंगी, तुम्हें खड़ा होना पड़ेगा, क्योंकि कोई तुम्हारे लिए खड़ा नहीं होगा। इस इस पोएम का मतलब यही है कि लाइफ में हम बहुत चीज़ें पाएंगे और बहुत चीज़ें खोएंगे, और जब हम चीज़ें खो देंगे जिन चीज़ों को, वो कोई दूसरा नहीं देगा, हमें खुद उन चीज़ खड़ा होकर उन चीज़ों को दोबारा पाने की कोशिश करनी पड़ेगी। या कभी कभी हम चीज़ें नहीं पा पाएंगे तो हमें उनको लेट गो करना पड़ेगा, जाने देना होगा कि लाइक हम नहीं उनको पा सकते। ये पोएम इसी चीज़ के ऊपर है कि लाइफ में हर बार हर सिचुएशन में जब हम कुछ खोएंगे ना, हमें खड़ा होना पड़ेगा, खुद से खड़ा होना पड़ेगा कि कोई हमारे पास मदद करने के लिए नहीं है खड़ा होने के लिए, कोई दूसरा इंसान हमारी मदद नहीं करेगा।